Good morning dear students, today we are going to start exercise 4.3 Before we start this exercise, we learn about multiplication of a fraction by a whole number Example है, multiply 3 by 4 by 8 Steps दे रखिये, solve करने की, कैसे करेंगे? The whole number is written as a fraction by placing 1 as the denominator 3 by 4, by का मतलब बता है multiply क्योंकि multiply करना था 8 अब यहाँ पर upon में कुछ भी नहीं है, denominator नहीं है तो हम 1 लिख सकते हैं, ठीक है? Next step में 3 into 8 लिखेंगे और 4 into 1, इनका multiply करेंगे तो 3 8s आ 24, 4 1s आ 4 अब 4 की डेबल में 24 6 time में आता है तो 4 1s आ 4 और 4 6s आ 24 तो अंसर आया 6 Question number 1 is fill in the blanks, 1 by 8 into 16 8 की टेबर में 16 2 time में आता है, ठीक है तो यहाँ पर देखते हैं 8 1s आ 8, 8 2s आ 16 उपर क्या बचा 1 multiply 2 upon में 1 into 1 1 का 2 में multiply करा 2 upon में 1 का multiply 1 में किया तो 1 अंसर आया 2 Second वाला B, 7 multiply 21 upon 8 यहाँ पर कुछ नहीं था, denominator तो हमने 1 लिख दिया वही प्रोसेस multiply किया हमने 7 into 21 और upon में 1 into 8 21 और 7 का multiply किया 147 अंसर आया, upon में 8 Now, इसको mixed fraction में change कर लेते हैं 8 की table में 14 आता है, वन टाइम में और 8 एट जा 64 ठीक है, तो अंसर आया 18, 3 upon 8 यह mixed fraction में change कर लेते हैं फिर एक और example दिखते हैं इसका E वाला 1 by 7 into 2 by 5 अब यहापर आपको डिनोम्टर लगाने की जरवत नहीं क्योंकि दोनों fractions जो हैं वो complete दे रखें 1 into 2 upon में 7 into 5 1 का 2 में multiply कर आट 2, 75 is a 35 Next, F वाला 56 into 7 by 8 8 की table में 56, 7 टाइम में आता है तो 8 बंजा 8, 8 सेवन जा 56, इससे cancel हो गया उपर बचा 7 into 7 upon बचा 1 7 सेवन जा 49 upon 1 इसको लिख सकते हैं हम 49 ठीके? Now, question number 2 है, multiply the following ठीके? एवाला 5 into 2, 8 into 46 Simple है, multiply करना है 5, 2 is a 10 और 8, 6 is a 48 ठीके? इसमें इवाला देखते हैं हम वो भी simple है दोनों का उपर वाले का numerator का multiply करेंगे और upon में denominator का multiply करेंगे एफ वाला भी इसी है numerator का multiply upon में denominator का multiply ठीके? फिर इसके बाद है, question number 3 simplify and multiply the following mix fraction दे रखा है, इसको पर लिए अपन proper में या फिर improper fraction में change रण लेंगे 3 into 2 by 1, 3 पहले change कर लेते, 3, 2 जा 6 6 में 1 को plus करा तो है, यह हो गया 7 upon 3, चिके? अब यहाँ पर denominator में कुछ नहीं था, 3 के पास तो हमने 1 लिख दिया, चिके? अब multiply करते, 3, 7 जा 21 और 3, 1 जा 3 3 की table में 21 7 टाइम में आता है, cancel कर दिया हमसर आ गया 7 next example दिखते हैं, फिर अपन इसका यह वाला 14 multiplied 2, 4 upon 7 change करेंगे 7 टूजा 14, 14 to 4, 18 upon 7 यहाँ पर 14 के upon में denominator नहीं था, तो 1 लिख दिया हमने तो ही हो गया, 14 into 18 upon में 1 into 7 7, 14 की table में 2 time जाता है, sorry 7 की table में 14 2 time में आता है 7 बन जा 7, 7 टूजा 14 उपर बचा 2 into 18 upon में 1 into 1 18 टूजा 36 upon में 1 तो इसको हम direct 36 लिख सकते हैं यह हमारा answer हो गया अब इसी में अपन एक example और दिखते हैं इसी का question number C वाला 10 into 2 1 by 5 5 टूजा 10 plus 1 11 upon 5 10 के upon में कुछ नहीं था तो हमने 1 denominator लगाया 5 से 10 कैंसल हो गया 2 time में उपर बचा 11 into 2 या फिर 2 into 11 अपन में 1 into 1 चीक है 2 into 11 हो गया 22 1 into 1 हो गया 1 ना question number 4 यह simplify, multiply, reduce and reduce the product to the lowest top तो हमें simplify करना है then उसको mix fraction में change करके लिखना है पहला वाला देख लेते हैं first number पे 1 1 by 3 into 2 1 by 2 4 change किरा 3 बंजा 3 और 1 4 2 2 जा 4 और 1 5 5 by 2, 4 by 3 multiply करेंगे 2 2 जा 4 4 cancel हो गया 2 से उपर बचा 2 into 5 यहाँ पर बचेगा 2 multiply 5 अपन में 3 into 1 तो यह हो जाएगा 2 5 जा 10 3 बंजा 3 अब इसको mix fraction में change करना है तो हम mix fraction में change कैसे करते हैं 10 को 3 से divide लगाया 3 3 जा 9 10 में से 9 गया 1 जो हमारा remainder है वो बन जाता है numerator जो quotient है वो बन जाता है whole number जो divisor है वो denominator चिक के यह इसको solve करने का तरीका है एक example और करते हैं इसमें हम इवाला 3 1 बाइ 4 इंचु 2 3 बाइ 5 4 3 जा 12 और 1 13 तो योग्या 13 अपॉन 4 5 2 जा 10 और 3 13 अपॉन 5 13 का 13 में multiply करेंगे तो 169 4 5 जा 20 अब 20 से 169 को divide करेंगे तो 8 टाइम में divide जाएगा तो यह quotient whole number जो remainder है वो बन गया हमारा numerator और जो divisor रहता है वो हमारा denominator बन जाता है ठीक है exercise 4.3 complete हो गई है अब हम करेंगे exercise 4.4 find the reciprocals of the following numbers and fraction तो what is the reciprocals तो हम पढ़ते हैं ठीक है before proceeding to division we need to understand the word reciprocal the reciprocal of a fraction is obtained by interchanging the numerator and the denominator that is by inverting the fraction reciprocal मतला किसी भी fraction का numerator जो है वो और denominator आपको interchange करना है जैसे fraction is 7 by 8 तो हम इसको reciprocal अगर बोलेंगे तो इसका reciprocal होगा 8 by 7 it is also called the multiplicative inverse take a look some fraction and their reciprocal or multiplicative inverse जैसे fraction था 6 by 7 इसका reciprocal क्या हो जाएगा 7 by 6 ठीक है होल नमबर 5 है तो 5 की अपोन में 1 लगाएंगे और change करते समय 1 अपोन 5 प्रोपर फ्रैक्शन बन गया ठीक है 1 तो 1 का होल नमबर है 1 1 अपोन 1 लिखा 1 अपोन 1 विल रिमेंड दा सेम कोई change नहीं होता है और 0 का 0 has no reciprocal कोई reciprocal 0 का नहीं होता है So, first question 12 तो अभी हमने आपको बता है एक तरफ fraction एक तरफ इसके reciprocal तो अपोन में 1 लिख सकते हैं हम ठीक है तो 12 की अपन में लिखा 1 इसका reciprocal क्या बना 1 अपोन 12 फिर एक और एकजामपल 4 बाइ 3 इसका इंटर्चेंज कर देंगे denominator numerator को तो 3 अपोन 4 प्रोपर फ्रेक्शन है क्योंकि numerator चोटा है और denominator बढ़ा है फिर इसका एकजामपल है 2 3 बाइ 5 फिर इसका इंटर्चेंज करा 5 तूजा 10 और 3 13 अपोन 5 फिर मिक्स फ्रेक्शन था इसको पहले अपोन ने चेंज किया मिक्स फ्रेक्शन से उसके बाद हमने इसका बनाया reciprocal तो अपोन में 13 आजाएगा और 5 इंटर्चेंज होके उपर चले जाएगा ऐसा ही है 8 अपोन 9 4 तंबर का तो हम इसको लिख सकते है 9 अपोन 8 फिर है 1 तो 1 के अपोन में 1 लिखेंगे will remain the same तो कोई change रही आएगा 1 का 1 ही रहेगा फिर है division of whole numbers by a fraction number of halves 1 by 2 in 1 मतलब एक circle में 2 पार्टे half तो हम इसको किसे लेखेंगे 1 divided 1 by 2 equals to 1 multiply का sign लगाएंगे solve करने के लिए तो ये interchange हो जाएगा 2 उपर चले जाएगा और 1 नीचे आजाएगा ठीके so 1 से 1 cancel हो गया यहाँ पर क्या बचा 2 next में half की कितने दे रखे हैं 2 circle में 2 halves दे रखे तो 2 divided 1 by 2 इसको एंटर चेंज करेंगे 2 उपर जाएगा 2 तू जाएगा 2 तू जाएगा 2 तू जाएगा ठीके question number next में fill in the blanks 1 number of 1 by 5 in 3 equals to 3 divided 1 by 5 तो 3 divided 1 by 5 multiply का sign लगाएंगे solve करने के लिए 5 उपर चले जाएगा 1 नीचे 3 5s आ 15 15 upon 1 equals to कितना होता है 15 next है 1 by 4 in 5 तो 5 divided 1 by 4 multiply का sign आएगा interchange हो जाएगा reciprocal बन जाएगा तो 4 उपर आजाएगा 1 नीचे 5 4s आ 20 answer क्या आगया 20 1 by 3 in 6 so 6 divided 1 by 3 reciprocal बनाएगे interchange करेंगे numerator को 3 upon 1 हो गया 6 3s आ 18 ठीक है 1 by 2 in 7 7 divided by 1 by 2 change करेंगे reciprocal में so 7 multiply 2 by 1 7 2s आ 14 so answer is 14 24th आ 15 白 açık here we complete exercise eh4.4 6achen 6 खाभरबूए 6 aga 6 खार्ट आ 17